नमस्कार, आप देख रहे हैं live TV express और मैं हूं आपके साथ ज्योतिका। आइए रुक करते हैं खबर की ओर।
सिधौली क्षेत्र की ग्राम पंचायत ऊंचाखेरा के अजई का मजरा भटखेरवा गांव में रास्ता न होने पर ग्रामीणों ने चूल्हा बंद आंदोलन किया। सुबह से शुरू हुए छोटे छोटे बच्चों के साथ भूखे प्यासे आंदोलन पर बैठे ग्रामीण जब तक गांव का रास्ता नहीं तब तक भोजन नाश्ता नहीं। भारतीय किसान यूनियन राष्ट्र शक्ति गुट के युवा मोर्चा जिलाध्यक्ष संदीप यादव की अगुवाई में हो रहा चूल्हा बंद आंदोलन। किसान यूनियन के साथ सभी ग्रामीण भी सुबह से भूख हड़ताल पर बैठे हैं। 7 घंटे बीत जाने के बाद भी चूल्हा बंद आंदोलन पर अधिकारी समस्या के समाधान के लिए नहीं पहुंचे हैं। समस्या का समाधान न होने तक ये आंदोलन जारी रखने की बात ग्रामीण कर रहे हैं। सीतापुर से संवाददाता मंजीत यादव की रिपोर्ट।
धरना चालू है कि हमको रास्ता चाहिए।
सुबह से चूल्हा वूल्हा जलाया कि नहीं जलाया?
नहीं जला।
ये जो छोटे छोटे बच्चे हैं,
ये बच्चे हमारे रो रहे हैं भूखे,
सुबह से कुछ खाया पिया नहीं है?
कुछ नहीं खाया है उससे बैठे,
तो आप लोग कब तक ये धरना प्रदर्शन चालू करेंगे?
जब तक रास्ता मिल जाए।
जब तक रास्ता नहीं मिलेगा धरना ऐसे चालू रहेगा।
हाँ, ऐसे चालू है,
तो सुबह से कोई अधिकारी आया यहाँ? नहीं आया।
कोई नहीं आया।
ये समस्या इस ग्रामीण जो गांव है ये भटखेरवा, इसमें गांव बाहर जाने के लिए कोई रास्ता नहीं है। इसके लिए एक पंचायत हुई थी 25/7/2023, जिसमें जो है नायब तहसीलदार आए थे। उन्होंने कहा था 10 दिन का आश्वासन दिया गया था। फिर हमारे संगठन की तरफ से 15 दिन का जो है समय दिया गया कि 15 दिन में इस पर कुछ न कुछ निस्तारण निकल आएगा, लेकिन अभी तक कोई जब निर्णय नहीं निकला। तो उसी के समकक्ष में इन्होंने कहा कि चूल्हा बंद आंदोलन रखेंगे। तो हमारे संगठन के माध्यम से जो आज सुबह से करीब चूल्हा बंद आंदोलन जो है रखा गया है पूरे गांव में।
सुबह से कोई चूल्हा नहीं जला?
नहीं, कोई भी चूल्हा नहीं जला। हम लोग जाके देख भी आए हैं और बच्चे भी बैठे हैं, ग्रामीण के लोग, सारे लोग, महिलाएं, माताएं, बहनें सभी लोग बैठी हैं। जानवर भी जो है चारों तरफ जो है अपनी भूख प्यास के लिए वो भी परेशान हो रहे हैं, लेकिन फिर भी कोई यहाँ जब तक यहाँ का समाधान नहीं होगा तब तक यहाँ इसी तरह लोग बैठे रहेंगे और जानवर भी इसी तरह बांधे रहेंगे।
अच्छा, जो छोटे छोटे बच्चे भूखे प्यासे बैठे हैं, कि उनकी क्या स्थिति है?
इसके लिए हमने सरकार को जब जो है शासन को जब वो नोटिस दी थी तो उसमें हमने डीएम को बताया गया था, अवगत कराया गया था कि जो ये हमारे वहाँ के जो बच्चे हैं छोटे छोटे, इनके जो है दूध की व्यवस्था खुद जो है सरकार की व्यवस्था में जो है होगा, वो लोग आकर के अपने जो व्यवस्था इसकी है कराएंगे। लेकिन अभी तक तो सुबह से कोई आया नहीं है और कोई कोई छोटे छोटे बच्चों के फीवर भी आ रहा है, लेकिन अभी भी कोई यहाँ से आया नहीं है।
कितने घंटे हो गए धरना?
अब यहाँ सुबह करीब 8 बजे से चालू हो गया था धरना और 8 बजे से अभी तो कोई आया भी नहीं है और ना ही आने की संभावना है, क्योंकि फ़ोन वगैरह भी नहीं आए हैं। अब कब तक क्या होता है पता नहीं।
तो ये धरना कब तक चालू रहेगा?
ये धरना तो जब तक चालू रहेगा जब तक यहाँ की समस्या का समाधान नहीं होता है, क्योंकि ये समस्या एक बहुत बड़ी समस्या है।
देश जब से आज़ाद हुआ है, जो 9 मूलभूत सुविधाओं से जो है हर एक ग्रामीण और हर एक आदमी को दिया गया था कि रोटी, कपड़ा और मकान, बिजली, पानी और सड़क, स्वास्थ्य सुरक्षा व्यवस्था, ये सारी चीज़ें हैं 9 मूलभूत सुविधाओं से। आज भी ये गांव वंचित है इन चीज़ों से। तो बहुत बड़ी देखा जाए तो लापरवाही है, क्षेत्रीय नेताओं की भी है। जो लोग यहाँ तक आए, इन लोगों ने गए, लेकिन फिर भी यहाँ की कोई अभी तक सुनवाई नहीं हुई है। तो ये आंदोलन जब तक जारी रहेगा तब तक यहाँ पे कोई समाधान नहीं निकलेगा।
हमका रोड नहीं निकसे के लिए।
तो गांव के लिए आपके रास्ता नहीं है, तो आप लोग सुबह से खाना वाना नहीं खाए हैं?
हाँ। खाना ना नहीं खाए हैं, लड़का बच्चा लिए बैठे हैं।
सभी ये बच्चे सुबह से भूखे बैठे हैं।
हाँ,
तो कोई अधिकारी सुबह से आया या नहीं आया?
कोई नहीं आया।
कोई नहीं आया। तो आप लोग कब तक भूखे प्यासे से बैठे रहेंगे?
जब तक रोड नहीं मिलेगा।
तब तक भूखे प्यासे बैठे रहेंगे।
हाँ।
समस्या हमारे यहाँ की बहुत गंभीर है। गांव के निकलने के लिए, गांव से बाहर जाने के लिए कोई रास्ता नहीं है।
इसकी शिकायत आपने कहीं उच्च अधिकारियों को की है?
हाँ, कई बार शिकायतें और एप्लीकेशन भी दी गई, लेकिन इसकी कोई सुनवाई नहीं हुई।
हाँ बोलो।
हमारे यहाँ एक किसान पंचायत भी की गई, ये करीब 10-12 दिन पहले की गई, लेकिन उसमें तहसीलदार साहब आए थे, उसने जो है <clears throat> 8 दिन की मोहलत मांग करके
कितने दिन पूर्व की गई थी? किसान पंचायत में क्या कहा गया?
किसान पंचायत में तहसीलदार साहब आए थे, वो 8 दिन का मौका ले करके और कहा था कि हम कोई ना कोई निदान जरूर करेंगे, रास्ता कहीं से निकालेंगे। लेकिन आज 10-12 रोज़ 15 दिन हो गई, 16, इसका कोई हमको वो नहीं, निर्णय नहीं मिला।
तो आप लोग ये चूल्हा बंद आंदोलन कब से शुरू किए हैं?
ये आज से ही शुरू किए हैं।
आज से आपके घरों में चूल्हा नहीं जले,
न चूल्हा नहीं जले, कोई जानवर और बच्चे कोई भी नहीं खाना खाया नहीं।
कोई खाना नहीं खाया। ये कब तक आंदोलन चलता रहेगा?
ये जब तक निर्णय नहीं हो जाएगा तब तक चलेगा।
किस चीज़ का नहीं?
रास्ता जब तक नहीं कोई हमको मिल रही तब।
सब जले रोड नहीं बनी तैले बैठन।
कब से बैठे हैं?
आज से नहीं, सुबह से।
सुबह से चूल्हा नहीं जलाया?
हाँ।
आपके गांव के जो बच्चे छोटे छोटे हैं सुबह से कुछ खाए हैं नहीं खाए हैं?
कुछ नहीं खाए, सब ऐसे बैठ।
आपके गांव के जो जानवर हैं वो,
ओहो सब ऐसे चिल्लाए रहे भूखे।
तो कब तक आप लोग बैठे रहेंगे इस धरने पर?
जैले रास्ता नहीं बनी सड़क तैले बैठ रही।
कब तक बैठे?
समस्या बहुत पुरानी है, बहुत दिनों से समय चली आ रही है। कई बार प्रयास किया गया तहसील स्तर पे जनप्रतिनिधियों से, लेकिन कोई इसका ना तो जानकारी मिलती है ना कोई सुझाव ही मिलता है। समस्या का मेन कारण है गांव के लिए कोई रास्ते नहीं है।
तो यहाँ पे कोई लिखित में रास्ता नहीं है।
इसीलिए हम लोग जी
इसके लिए आपने किसी उच्च अधिकारियों को लिखित में प्रार्थना पत्र दिया है?
जी
उनके द्वारा क्या अनुशासन दिया गया?
कोई अनुशासन, कुछ आश्वासन दिया ही नहीं गया। कहा देखते हैं, और देखते देखते सालों बीत गए, सालों से दसियों साल बीत गए और इतने दिन गुजर गए, लेकिन कोई यहाँ तक आया ही नहीं, कोई पहुँचा ही नहीं कि जो हमारी समस्या को देखे और उसका निराकरण करे।
इस गांव में कितने मकान होंगे लगभग, कितनी आबादी होगी,
गांव में करीब 25 मकान के आसपास होंगे,
कितनी आबादी लगभग होगी?
आबादी 150 के आसपास होगी।
तो आप लोग चूल्हा बंद आंदोलन कब से शुरू किए हैं?
आज ही से शुरू किए हैं जी,
सुबह से। सुबह से आपने चूल्हा वूल्हा नहीं जलाया।
नहीं जलाया आज।
ये आपका आंदोलन कब तक चलता रहेगा?
अब ये तो अनिश्चितकालीन है, जब तक हमारी समस्या का समाधान नहीं होता है तब तक हम लोग ऐसे ही चूल्हा बंद करके बिना खाए पिए यहीं पे बैठे रहेंगे।
हमारे यहाँ की समस्या बहुत बड़ी है कि हम लोगों को आने जाने का कोई रास्ता नहीं है। जहाँ पर हम अपनी समस्या को लेकर गए वहाँ हमारी समस्या का आज तक कोई ऐसा उसका मतलब कोई सुनवाई नहीं हुई और क्योंकि नहीं हुई रास्ते की। हमारे यहाँ छोटे छोटे बच्चे हैं, ना तो ये स्कूल जा पा रहे हैं। हमारी माताएं बहनें, किसी की तबीयत ख़राब होती है तो गवर्नमेंट बहुत बड़ी सुविधा दे रखी है, लेकिन हमारे यहाँ कोई मर जाए लेकिन हमारे यहाँ एम्बुलेंस नहीं गवर्नमेंट की आ पाएगी।
जब रास्ता नहीं है तो एम्बुलेंस कहाँ से आएगी?
हाँ,
तो ये चूल्हा बंद आंदोलन जो शुरू किए हैं तो कब से शुरू किए हैं, तो कब तक जारी रहेगा?
आज सुबह से शुरू किए हैं। अब ये तब तक जारी रहेगा कि हमारे गांव के सारे जानवर भी भूखे मरे जा रहे हैं, हम लोग बैठे हैं। आज जब तक जारी रहेगा, जब तक हमारे गांव का रास्ता नहीं, तब तक हम लोगों का भोजन और नाश्ता नहीं होगा।
इस खबर में बस इतना ही। बने रहिए live TV express के साथ।